Qoroon-e-वस्ता और Dante. तारुफ़ तमहीद। Dante अलीघेरी उन बारह सौ पैंसठ में फ्लोरेंस में पैदा हुआ। क़ुरून वस्ता के इस दौर को अहद तारीक भी कहते हैं। Dante लड़कपन ही से मुसव्विरी और शायरी की तरफ माइल था। वो जब बुलूग़त को पहुंचा तो कैवेलकेंटी, पोस्टिया, ग्योटो और कैसिला जैसे दोस्तों के साथ उसकी महफिलें मुनक़िद होने लगीं। बहुत जल्द उसकी शोहरत दूर दूर तक फैल गई। उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम वाक़या बीट्रिस से उसका इश्क है, जिसकी वो परस्तिश करता था। बारह सौ नब्बे में उसकी नागहानी मौत वाक़ हो गई, जो उसके लिए एक बड़ा रूहानी सदमा था। इसी सदमे को अंगेज़ करने के लिए उसने अपने आप को शायरी के लिए वक्फ़ कर दिया और अदब को अपना रोज़मर्रा बना लिया। Dante की कुछ सियासी तरजीहात भी थीं, जिनके बाइस उसे बड़ी आजमाइशों और मुख्तलिफ़ किस्म के ख़तरात से गुजरना पड़ा। उसने अपनी ज़िंदगी के इन खदशात से भरे हुए रोज़ व शब की दास्तान को अपनी सवाने वीटा नोवा में बयान भी किया है। उसके इसके अलावा डी कॉन्विवियो, वल्गरी एलोक्वेंशिया और डिवाइन कॉमेडी ने उसकी शोहरत को नाकाबिल यकीन बुलंदियों तक पहुंचा दिया, जिसका दर्जा इन सबसे अफजल है डी वल्गरी एलोक्वेंशिया, जिसका ऑफ the vulgar टंग या of writing in the vernacular उन्वान से अंग्रेज़ी में तर्जमा हुआ। Dante के तनक़ीदी शऊर की बेहतरीन नुमाइंदा है। Dante ने अपनी इस तसनीफ़ में वर्नाक्यूलर यानी मकामी बोली की कमज़ोरियों और उसकी अहमियत पर ख़ुसूसी तौर पर तवज्जो दी। वो वर्नाक्यूलर से अक़ीदतमंदाना मोहब्बत रखता था। क्लासिकी लातीनी ज़बान और अदब के सरमाए को गिरां कद्र समझने के बावजूद उसकी नज़र में लातीनी अब एक मुर्दा ज़बान थी। उसकी कवायद और ज़बान बयान के उसूलों का इल्म हासिल किए बग़ैर उसे ज़ब्त तहरीर में लाना मुश्किल है। उसका कहना था कि लातीनी ज़बान को सीखना पड़ता है, जबकि मुकामी यानी मादरी अतालवी ज़बान माँ की गोद से हमारे लिए मानूस होती है और उसे सीखने के लिए किसी किस्म की मश्क की मेहनत में मश्क और मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। इस बाईस Dante अपने अहले वतन को वर्नाक्यूलर में लिखने की ताकीद करता है।
Dante ने ज़बान, मुख्तलिफ़ असनाफ़, उसलूब, बहरो वज़न वगैरह उमूर पर सैर हासिल बहस की और जा बजा क्लासिकियत की पैरवी को नागुज़ीर ठहराया। Dante एक तख्लीकी फ़नकार था। उसका रुतबा शायरी में बुलंद है, नक्काद की हैसियत से उसका दर्जा दोवम है। बावजूद इसके बाज़ ख़यालात और तसव्वुरात की अहमियत और मानवीयत से इनकार नहीं किया जा सकता। नशात सानिया से पहले उसे नशात सानिया का पेशरव नुमाइंदा भी कह कह सकते हैं। जो जितना कदीम है उतना ही जदीद भी है। ये भी कह सकते हैं कि क्लासिक को नए मानी देने में उसे स्केलीगर और सिडनी से भी सबकत हासिल है। सबक का मकसद हमारे तलबा के लिए Dante का नाम कतन नया है। उन्हें यूनान और रोम के क्लासिकी नक्कादों और उनके कामों के बारे में बखूबी इल्म है, लेकिन वो ये नहीं जानते कि क़ुरून वस्ता में, जिसे अहद तारीख भी कहा जाता है, Dante नाम का भी एक अजीम शायर और नक्काद गुजरा है, जिसने क्लासिक को असर नो दरियाफ्त भी किया और उसे नए मानी भी दिए। हमारे तलबा इस सबक के बाद दर्ज ज़ैल उमूर से पूरी तरह वाकफियत हासिल कर पाएंगे। नंबर एक, Dante का अदबी तारीख़ में क्या मुकाम है? नंबर दो, क़ुरून वस्ता की क्या खसूसियात हैं? नंबर तीन, क़ुरून वस्ता को अहद तातुल या अहद तारीख क्यों कहा जाता है? नंबर चार, Dante लातीनी क्लासिकी अदब का कायल था और उसकी तकलीद को भी ज़रूरी ख्याल करता था, लेकिन उसने एक, इसे एक मुर्दा ज़बान क्यों कहा था? नंबर पाँच, Dante ने लातीनी और वर्नाक्यूलर का तकाबुल क्यों किया? नंबर छः, Dante ने वर्नाक्यूलर या मकामी ज़बान को अव्वलियत क्यों दी? नंबर सात, Dante का मुख्तलिफ़ असनाफ़ शेर के बारे में क्या ख्याल है? नंबर आठ, Dante का ज़बान के बारे में क्या तसव्वुर है? नंबर नौ, Dante ने उसलूब के सिलसिले में किन किन चीज़ों को ख़ास अहमियत दी है? क़ुरून वस्ता की खसूसियात। पाँचवीं सदी में रोमी शहंशाहियत के सुकूत और पंद्रहवीं सदी में सुकूत कुस्तुनतुनिया के दरमियान का तवील अरसा अहद वस्ता कहलाता है। जदीद व कदीम के बीच में वाक़ होने वाले अहद तवक्कुफ़ में जिसकी शनाख्त तातुल, अदम इस्तक़लाल और तनज़्ज़ुल पज़ीरी की कैफियत के साथ वाबस्ता थी, कभी कभी और किसी किसी सतह पर इर्तिक़ा और नशो नुमू की सूरत भी रुनुमा होकर अपना असर दिखाती है। इसलिए ना तो मुकम्मल तौर पर इसे अहद तारीख कह सकते हैं और न सरतासर बेजान, मुर्दा और इम्कानात से कतन आरी।
इसी तवील अरसे में रसूलुल्लाह पैदा हुए और मज़हब इस्लाम का दौर का वरूद हुआ। इसी अरसे में दुनिया के कई ममालिक इस्लाम और ईसाइयत के ज़ेर नगी आ गए। रूहानियत की दुनिया एक नए माबादुतबीयाती तजर्बे से दो चार हुई। असातीर रसूमात व अकायद का ख़ात्मा हुआ। इसी असलाम में रोमी शहनशाहियत पर जर्मनी के हमले ने मगरबी यूरोप की सियासी बालादस्ती के इम्तियाज़ ही को ताराज कर दिया। बहर रोम के इलाकों में अरबों की लश्कर कशी से यूरोप की इक़्तिसादी ज़िंदगी तहोबाला हो गई। तिजारत में अरबों को सदियों का तजर्बा था। आहिस्ता आहिस्ता बैनुल मुल्की तिजारत पर अरबों का मुकम्मल तसल्लुत हो गया और यूरोप सिमट कर ज़रूरी इक़्तिसादियात पर इन्हिसार करने लगा, जिसने जागीरदारी निज़ाम के लिए राह हमवार कर दी। ये सूरत हाल यूरोपीय फ़िक्र पर भी असरअंदाज हुई। इल्म की रोशनी से आला तबक़ों, तिजारत पेशा लोगों और सियासी कायदीन तो फैज़याब हुए, लेकिन अवामुन्नास की अक्सरियत इससे महरूम थी। हिंदुस्तान भी कम बेश इसी सूरत हाल से दो चार था। हिंदुस्तानी पंडितों की तरह यूरोप में भी इल्म की रोशनी पर पार पादरियों का इजारा था। कैथोलिक चर्च और जागीरदार तबके ने मिलकर इस अहद को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढालने की कोशिश की, जिसका असर तमाम समाजी इदारों और इंसानी रिश्तों पर भी पड़ा। मजहबी कायदीन की ज़बान लातीनी थी, जिसे इसी तरह मुक़द्दस दर्जा हासिल था जैसे हिंदुस्तान में संस्कृत का था। मुकामी बोलियाँ अवामी राब्ते का काम कर रही थीं, जिन्हें तबक़ ऊला हिकारत की नज़र से देखता था। आज़ादी फ़िक्र ख़याल की कोई गुंजाइश न थी। अहद वस्ता के एक फ़लसफ़ी बोथियस ने शायरी की नौ देवियों के तसव्वुर को मुस्तरद किया। थिएटर को, जिसे अक्ल दानिश का दुश्मन कहा गया, आवारा गर्दों की आमाजगाह से ताबीर किया। सेंट बेनेडिक्ट ने मसीही अमले के लिए हँसी और कहकहे को ममनू ठहराया, क्योंकि हज़रत ईसा भी कभी हंसे नहीं थे। अदब की नशोनुमा के लिए भी इस किस्म की घुटी घुटी फ़ज़ा नासाजगार थी। क़ुरून वस्ता में शहरी रुझानात और वर्नाक्यूलर की अहमियत। लातीनी ज़बान ईसाइयत की तबलीग और दुआओं और मुनाजात तक महदूद होकर रह गई थी। अवामुन्नास अपने आज़ाद और कबायली जज्बों और तजर्बों को मुकामी और अवामी बोलियों में अदा करने लगे। क़ुरून वस्ता में चुप स्वांगों, गीतों और बेलर्स का बोलबाला हुआ। बयानिया शायरी को इज्तिमाई तौर पर और आहंग की बुलंदी और ढोल ताशे के साथ अदा करने में अवाम फ़रहत और तज़कियाती एहसास से मुस्तफ़ीज़ हुए।
ड्रामा तबलीगी मुहिम का आलाकार बनने की वजह से मजहबी अकायद ख़यालात की तशहीर का एक ज़बरदस्त ज़रिया साबित हुआ। इश्क जिस्मानी हदूद से निकलकर रूहानी सिर्रियत का मज़हर हो गया। शायरी के कवानीन में उरूज़, आहंग और बयान की ख़ास कीमत थी। कवायद दानों का बोलबाला था। ज़बान बयान का सही और दुरुस्त होना शेर की पहली शर्त थी, जिसके बाइस शायरी में शायरी की रूह ही ज़ाइल हो गई। वर्नाक्यूलर और तबक़ ऊला की ज़बान। वर्नाक्यूलर यानी मकामी ज़बान और तबक़ ऊला की ज़बान अदना और आला में मुनक़सिम हो गई। तबक़ ऊला की ज़बान फ़न की लातीनी ज़बान थी और वर्नाक्यूलर में लोक शायरी फितरत की पैरोकार। ये शायरी अवामी मासूम जज्बों, हौसलों, इरादों और खुशकामियों की के इजहार पर मबनी थी। इस शायरी ने आज़ादाना तौर पर इबरानी, अरबी, कदीम, ट्यूटोनिक और केल्टी सरचश्मों से भी फ़ायदा उठाया। क्लासिकी शायरी के रंगों की भी कुछ न कुछ आमेजिश की, लेकिन इनमें फ़नकाराना महारत, हयाती वहदत और हम आहंगी की ज़बरदस्त कमी थी। ये चीज़ फिर भी इनके हमगीर असर की राह में माने नहीं आ सकी। इसी फ़ज़ा ने Dante जैसे शायर को पैदा किया, जिसने लातीनी ज़बान की गैर मामूली क़ुव्वतों से फ़ायदा उठाने के बजाय मुकामी अतालवी बोली की उस बातिनी क़ुव्वत को आज़माने की कोशिश की जो ताहनोज़ अनछुई थी। अनछुई इस माने में कि मुकामी अवामी ज़बान के बैरूनी जौहर को लोक शायरी आज़मा रही थी, लेकिन सिर्री, माबादुत्तबीयाती और गैर मामूली और आफाकी जज्बों और तजर्बों की इसमें गुंजाइश न थी। Dante ने वर्नाक्यूलर की शायरी को अज़मत के तसव्वुर से जोड़ दिया। खवास की मकतबी शायरी में खवास ही से मुखातिब थी और उसका सारा जोर लफ्ज़ी क़िमाशात और मौसीक़ियाती खुश आहंगी और तराशीदा तराकीब, फ़िक्रों और कशिश आवर लिसानी खुशों पर था। इसके बरअक्स जंगलों, देहातों और छोटी छोटी बस्तियों की कोख से फूटने वाली बेमुहाबा, बेतकल्लुफ़ और सच्चे इंसानी जज्बों और तजर्बों के मुतनव्व रंगों से मामूर लोक शायरी अपने सही मानी में इज्तिमाई ज़मीर की आवाज़ थी। अवामी ज़ौक़ की नुमाइंदा और अवामी महसूसात से जिसका खमीर उठा था। इंग्लिस्तान में चौसर पूरी तरह लोक रिवायत से आज़ाद नहीं था, बल्कि लोक रिवायत ने उसकी शेरी मासूमियतों का तहफ़्फ़ुज़ किया और बनावटीपन से उसे बाज रखा। चौसर का ताल्लुक़ चौदहवीं सदी के इंग्लिस्तान से है, जहाँ मुकामी यानी कौमी ज़बान का दर्जा लातीनी जैसी कसीर ज़ख़ीरा अल्फाज वाली अदबी और इल्मी ज़बान से कमतर समझा जाता था।
चौसर ने अंग्रेज़ी ज़बान की कम मायगी को शेरी इजहार इजहार की राह में रुकावट समझने के बजाय उसकी दाखिली क़ुव्वतों पर नज़र रखी। जैसे हमारे यहाँ मीराबाई, कबीर, तुलसीदास, जायसी, रसखान, बुल्ले शाह शाह फरीद वगैरह ने हर तरह के इंसानी तजुर्बों को अदा करने के लिए अवामी और इलाक़ाई ज़बानों, बोलियों और उनके इम्तजाज को फ़ौक़ियत दी। लिसानी और कवायदी सख्तगीरी और नफीस तर्ज़ों के मुसल्लमा मायारों की परवाह किए बग़ैर जज्बों की ज़बान के आज़ाद बहाव पर कोई बाँध बांधना गवारा नहीं किया। Dante ने ज़बान के अमल से चौसर की निस्बत ज़्यादा फ़ायदा उठाया। वो तख्लीकी सतह पर ज़्यादा ज़ख़ार और अदायगी के मुतनव्व तरीक़े इख्तरा करने की अहलियत रखता था। Dante को जो सरज़मीन ज़मीन मिली थी, वो लोक शायरी की तवील रिवायत ही की पासदार नहीं थी, बल्कि कई अहम और बड़े शोरा और दानिश्वरों के कारनामों से भी उसकी फ़ज़ा मामूर थी। वर्जिल और ओविड की आवाज़ों से भी Dante मानूस था। लोक शायरी ने तकल्लुमी ज़बान के जिस जौहर को एक क़ुव्वत के तौर पर काम में लिया था और सन्नाटाना नज़्म व ज़ब्त की एक नई तारीफ़ मुतय्यन की थी, इन असरात ने कलीसाई हमदिया नज़मों को भी एक नई आबोताब अता की थी। Dante उनके तरन्नुम की जादुई कैफियत से भी वाकिफ़ था, जो बहुत जल्द क़ल्ब ज़हन को अपना असीर बना लेती है। क़ुरून वस्ता का सबसे बड़ा अतिया Dante की दरियाफ़्त था, जिसने लोक शायरी की हमागीर जादू अंगेज़ी के राज को समझ लिया था और ये भी जान लिया था कि लिसानी हदूद को जज्बे और तजर्बे का तख्लीकी वफूर ही शिकस्त दे सकता है। Dante ने तरबिया खुदावंदी तरबिया खुदावंदी में काफिया बंदी के निज़ाम या तर्ज़रीमा का जो अहतमाम किया था, उसकी नज़्म व ज़ब्त का अपना ही वक़ार है और शिकोह था। Dante की तनकीदी बसीरत ने उसके तख्लीकी फ़न पर और उसके तख्लीकी फ़न ने उसकी तनकीदी बसीरत पर जिला कारी की। इंतखाब अल्फाज की अहमियत। Dante की मादरी ज़बान मुख्तलिफ़ इलाक़ाई बोलियों के अल्फाज का मुरक्कब थी। वो ज़बान को दो ज़ुमरों में तकसीम करता है। नंबर एक, रस्टिक यानी देही, जिसे कमतर और हकीर समझा जाता है, इसलिए मुमताज़ और सरबर आबुर्दा देसी ज़बान में उसके इस्तेमाल से बचने की कोशिश की जाती है। देही ज़बान की शनाख्त उसके आम रोज़मर्रा मुहावरे और लहजे के साथ वाबस्ता थी। नंबर दो, अर्बन यानी मदनी। Dante मदनी यानी शहरी ज़बान की तीन किस्में बताता है।
अलिफ, चाइल्डिश यानी तिफलाना, एक ऐसी ज़बान जो नापुख्त और अधकचरी है। नंबर दो, फेमिनाइन यानी निसाई, यानी वो ज़बान जो अपनी नज़ाकत आफरीनी से पहचानी जाती है। नंबर तीन, मैस्कुलाइन तज़कीरी, यानी बुलूगत आमेज़ ज़बान जो हर तरह के ख़यालात और जज्बात को अदा करने की सलाहियत रखती है। Dante लफ्ज़ों को भी दो ज़ुमरों में रखता है। नंबर एक, शेगी, यानी खुरदुरे, दुरुस्त अल्फाज, शकस्ता और रेख्ता अल्फाज। बे, यानी नंबर दो, कॉम्ड, यानी सजे सवरे, शीरी अल्फाज और साफ शफाफ आराइशी अल्फाज। Dante मज़कूरा बाला देही, तिफलाना, निसाई, दुरुस्त और शकस्ता और रेख्ता ज़बान के मुकाबले में तज़कीरी ज़बान को उसकी सलाबत आमेज़ी की वजह से लायक तवज्जो कहता है। लेकिन उसका सारा ज़ोर शीरीं, सज्जिल और साफ शफाफ अल्फाज पर है, जो शायरी के लिए सबसे मौज़ूँ है। शीरीं और साफ शफाफ किस्म के अल्फाज के मखलूत इस्तेमाल से शेरी उसलूब में खूबसूरत हम आहंगी पैदा होती है। Dante का तसव्वुर ज़बान। Dante के अहद तक पहुँचते पहुँचते लातीनी ज़बान तकरीबन तमाम यूरोप के जहन पर मुसल्लत हो चुकी थी। अदब व शेर और तालीमी, मजहबी और सकाफ़ती इदारों और शोबों में उसी का सिक्का चलन में था। Dante कहता है कि इंसान का सबसे पहला तजर्बा तकल्लुम की ज़बान ही से वाबस्ता होता है। यूनानी या लातीनी ज़बान की अपनी मजबूत कवायद और उसूल ज़वाबित हैं, रियाज़ और मश्क़ से जिन पर कोई भी उबूर हासिल कर सकता है। लेकिन शुरू ही से जो ज़बान बच्चों की आदत बन जाती है वह मुकामी तकल्लुम की यानी मादरी ज़बान ही होती है। इस तरह वर्नाक्यूलर को यूनानी या इतालवी ज़बान की तरह सीखना नहीं पड़ता। वो कहता है कि मुकामी तकल्लुम की ज़बान को बग़ैर किसी उसूल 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 की पैरवी के सीख सकते हैं। वो ज़बान जो कवायद के उसूलों के मुताबिक मेहनत से सीखी जाती है, जैसे यूनानी या लातीनी, उन्हें दाने Dante सानवी तकल्लुम की ज़बान कहता है। मुकामी तकल्लुमी ज़बान लायक तहसीन और उम्दा होती है, और उम्दा यूँ भी होती है कि वह हमारे लिए फ़ितरी होती है, जबकि दूसरी ज़बानें उसके मुकाबिल मुकाबिल में बनावटी और मसनूई होती हैं। Dante ज़बान को आला इजहार कहता है, इसलिए उसकी ताकीद उसके मुनासिब, पुरवकार और अरफा होने पर है। वो जज्बात के इजहार में बेसाख्तगी को नापसंद करता है। शायरी और ज़बान दोनों शदीद रियाज और लगातार जफाकशी का मुतालबा करते हैं। बकौल उसके, ज़बान हमारे ख़यालात के इजहार का ऐसा ही एक आला है जैसे किसी जाबाज सूरमा के लिए घोड़ा। चूँकि बेहतरीन सूरमाओं के लिए बेहतरीन घोड़े ही मौजू होते हैं, इसी तरह बेहतरीन अफकार और ख़यालात के लिए बेहतरीन ज़बान ज़रूरी है। तरतीब अल्फाज। Dante इंतखाब अल्फाज की अहमियत पर इजहार ख़याल करने के बाद किसी भी तख्लीकी फ़न पारे में लफ्ज़ों के इस्तेमाल और उनकी तरतीब के अमल पर बहस करता है, जिससे उसलूब की वज़ा कायम होती है। वो कहता है, अल्फाज की तरबियत न सिर्फ कवायदी एतबार से दुरुस्त और फ़नकाराना आरास्तगी की मज़हर होनी चाहिए, बल्कि ज़ख़ीरे अल्फाज के लिहाज से भी उसका मुहज़्ज़ब होना ज़रूरी है। वो अल्फाज के इस्तेमाल के मुख्तलिफ़ तरीक़ों पर बहस करता है। नंबर एक, द अनकाउंट, यानी तकल्लुफ़ से आरी उसलूब जो मश्क़ मुताले की कमी का मज़हर है। नंबर दो, the learned and elegant, यानी आलिमाना और शाइस्ता उसलूब जिसमें लफ्ज़ों का अहतमाम खुश वज़ई और नफासत के साथ किया गया है। इस किस्म के पैराया बयान पर ख़तीबाना रंग हावी होता है, जिसके बाइस ज़ायद अज़ ज़रूरी चीज़ें दर आती हैं। नंबर तीन, learned and elegant and at the same time lofty, यानी आलिमाना और शाइस्ता और बयक वक्त शिकोह आगी पैराया बयान, जिसमें मुसन्निफ़ की मश्क़ मुमारसत उसके लफ्ज़ों के बर्ताव और जमाव से ज़ाहिर होती है। Dante उस उसलूब को नफीस कहता है जिसमें उरूज़ी साख्त और लहजे का शिकोह पाया जाता है। ये चीज़ उसे वर्जिल, ओविड, स्टेटियस और लोकन के शेरी कारनामों में नज़र आती है। नस्र में लिली, प्लाइनी, फ्रेनियस और ओरोसियस की तहरीरें इस मिसाल की मज़हर हैं। यूनानी मुसन्निफ़ीन के उसलूब की ख़ास पहचान भी यही थी, जिसकी तरफ होरेस ने इशारा करते हुए लातीनी अदीबों को उसकी पैरवी की तरफ मुतवज्जह किया था। Dante होरेस की तकलीद में मुकामी अदीबों को लातीनी के क्लासिकी नमूनों के मुताले और उनकी पैरवी की ताकीद करता है। सिनफ़ी सतह पर सतह पर उसलूब का तकाज़ा। Dante उसलूब पर बहस के दौरान महज लफ्ज़ों के ख़ास अमल ही को बुनियाद नहीं बनाता, बल्कि उसका कहना है कि उसलूब की माना खेज़ी उसके मुनासिब मौजू के साथ मशरूत है। पुरवकार और पुरशिकोह उसलूब अलमिया का खासा है। वो अरस्तु की ज़बान में अलमिया को दूसरी तमाम असनाफ से बरतर करार देते हुए अलमिया के उसलूब को आला और तरबिये को अदना और रिसाई नज़्म के उसलूब को पोच और घटिया से मौसूम करता है।
अलमिया में अल्फाज, इजहार और तश्कील के अमल में शिकोह, नफासत और वक़ार को कायम रखना नागुज़ीर है, जबकि तरबिये में बेएतदाली के साथ अदना मकामी ज़बान के इस्तेमाल की गुंजाइश है और रिसाई नज़्म के उसलूब में अदना मकामी ज़बान और उसके मुहावरे का इस्तेमाल करना चाहिए। उसलूब में मौजू का किरदार। Dante उसलूब के लिए मौजू को भी उतनी ही अहमियत देता है जितनी उसने लफ्ज़ों के ताल्लुक़ से बहस के दौरान की थी। एक आला दर्जे के उसलूब के लिए आला दर्जे का मौजू भी नागुज़ीर है। एक का ताल्लुक़ ज़रिया इजहार से है, दूसरे का मकसद से, और मकसद हमेशा ज़रिए पर फ़ौक़ियत रखता है। मौजू अगर पुरशिकोह नहीं है तो उसलूब का पुरशिकोह होना कोई माने नहीं रखता। शौकत आगी थीम भी सिर्फ आला दर्जे की दानिशवराना फ़हम की हामिल शख्सियत ही वज़ा कर सकती है। Dante वर्नाक्यूलर की हदूद से बखूबी वाकिफ़ था, इसलिए वह हर कस व नाकस को पुरशिकोह उसलूब के लायक नहीं समझता। वही शोरा इसका हक अदा कर सकते हैं जो ख़ास तख्लीकी इस्तेदाद रखते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि हर चीज़ का अपना एक मुकाम मुअय्यन है और वो आला दर्जे के मौज़ूआत की नौइयत से भी बखूबी आगाह होते हैं। वो मिसाल के लिए अलमिया और रज़मिये के मौजू की तरफ मुतवज्जह करता है कि महज़ अल्फाज और उनको एक ख़ास तरतीब के साथ अदा करने के तरीक़े से उसलूब का इम्तियाज़ कायम नहीं होता। अहमियत उस चीज़ चीज़ की भी है कि क्या कहा गया है। बेहतरीन शोरा ही बेहतरीन कलाम पर कादिर होते हैं और Dante के नज़दीक बेहतरीन शोरा वो हैं जिनका कलाम ज़कावत और इल्म का मुतहम्मिल है और वही बुलंद अरफ़ा ख़यालात से मुस्तफ़ीज़ कर सकते हैं जिन्हें खुदादाद तख्लीकी सलाहियत मयस्सर है और जिनका वजीफ़ा मशक्क़त और जफ़ाकशी है। Dante तीन मौज़ूआत को ख़ास अहमियत तफवीज़ करता है और तीनों को वो बेहतरीन मौजू करार देता है: जंग, इश्क और मज़हब। क़ुरून वस्ता की शायरी में इश्क और जंग के मौजू की बुनियाद में मज़हब है, यानी इन मौज़ूआत का बराह रास्त मज़हब से ताल्लुक़ है। वर्नाक्यूलर शायरी वतन से इश्क, औरत से इश्क और खुदा से इश्क के महवर पर गर्दिश करती है। इन मौज़ूआत की पैरवी करने में वो यूनानी और लातीनी अलमियों और रज़मियों की रिवायत ही का इयादा करती है। Dante और प्लूटार्क इनमें नौ अफलातूनी उनसुर को शामिल करके एक ऐसी रिवायत की बिना डालते हैं जो सोलहवीं सदी के आखिर तक बरकरार रहती है। Dante की तनकीद की कदर कीमत।
Dante क़ुरून वस्ता और निशात सानिया के बीच की कड़ी है, जिसकी तनकीद निशात सानिया की रूह की पेशरवी करती है। क्लासिकी फ़हम दानिश से, से रिश्ता उस्तवार रखती है और वर्नाक्यूलर के मर्तबे को बुलंद भी भी अता करती है। उसने अदबी मकसद के लिए वर्नाक्यूलर को ख़ास तरजीह दी और अदबी तनकीद की तारीख़ में एक अहम मकाम भी हासिल किया। लातीनी के मुकाबले में वर्नाक्यूलर या मादरी ज़बान को तरजीह देने के बानी एक बड़े चैलेंज को कबूल करना था। लातीनी ज़बान अदब और इल्म की सदियों पर मुहित रिवायत थी। उसका मज़हब के अलावा और समाज के दूसरे तालीमी और तहज़ीबी इदारों से रोज़मर्रा का ताल्लुक़ होने के बाइस ये ख़याल आम था कि लातीनी ही में शायरी करके अपने आप को लाफानी बनाया जा सकता है। Dante ने वर्नाक्यूलर को तरजीह देकर इसे गैर मामूली एज़ाज़ बख्शा और इस भरम को तोड़ दिया कि अध कचरी या नापुख्त कहलाने वाली ज़बान में बड़ी शायरी नहीं की जा सकती। उसने लातीनी के क्लासिकी ज़िंदा अदब को आँखों में जगह दी, लेकिन लातीनी ज़बान को मुर्दा करार दिया। लातीनी क्लासिकी अदबियात के शिकों को वर्नाक्यूलर में अक्स करना उसका मकसूद था और उसने तरबिया खुदाबंदी में ये मकसूद पा भी लिया। ये एक बहुत बड़ी जस्त थी जिसने उसे होमर और वर्जिल के बराबर ला खड़ा किया। उसे यह भी साबित कर दिया कि वर्नाक्यूलर कितनी बुलंदी को छू सकती है। इसी सिलसिले की दूसरी कड़ी विदा भी है, जो कि सोलहवीं सदी का एक गिराकदर अतालवी नक्काद था, जिसे Dante की रिवायत को आगे बढ़ाया। उसे डी आर्ट पोइटिका में जाबजा वर्नाक्यूलर की वकालत की। Dante सिर्फ वर्नाक्यूलर का हामी नहीं था, बल्कि मुमताज़ और सरबरावरदा वर्नाक्यूलर का हामी था। यानी एक ऐसी ज़बान को इम्तियाज़ की सतह पर लाने की कोशिश जो लातीनी क्लासिकी शिकों से आ रही थी, Dante ने लफ्ज़ों को कशीद किया, उनकी तत्हीर की और जिलाकारी की, तब कहीं जाकर उसे दुनिया को एक ऐसा शेरी उसलूब दिया जो किसी भी क्लासिकी ज़बान के अदब से आंखें चार कर सकता है। अतालवी मुकामी ज़बान एक नए जन्म के लिए Dante के इंतज़ार में थी और तरबिया खुदाबंदी की कोख से गोया उसने नया जन्म लिया। खुलासा, Dante की पैदाइश क़ुरून वस्ता में हुई, जिसे अहद तारीख भी कहते हैं। यूनान रोम यूनान रोम के क्लासिकी अहद के बाद सदियों से खामोशी तारी थी। ईसाइयत की तबलीग और जंगी हालात का ज़ोर ज़्यादा था। क़ुरून वस्ता में शायरी और ड्रामे को अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता था। ईसाई प्यूरिटन उसे अक्ल फ़हम और अकीदे को बिगाड़ने वाली चीज़ समझते थे। लातीनी ज़बान ईसाइयत की तबलीग व इशाअत का ज़रिया थी। इस बाइस मुकामी ज़बानों को उमूमन कमतर और दूसरे दर्जे का समझा जाता था। Dante ने लातीनी ज़बान को मुर्दा करार दिया, लेकिन उसके क्लासिकी अदब का वो ज़बरदस्त मोतरफ़ भी था। Dante ने मुकामी ज़बान में तरबिया खुदाबंदी यानी डिवाइन कॉमेडी जैसा शोहरा आफाक रज़मिया लिखा और ये साबित किया कि वर्नाक्यूलर में भी इजहार की ज़बरदस्त कुव्वत है। वो तख्लीकी फ़नकार ही नहीं था, बल्कि गहरा तनकीदी शऊर भी रखता था। उसने डी वल्गरी एलोक्यो नाम की तनकीदी किताब भी लिखी, जो अंग्रेज़ी में of writing in the vernacular के उन्वान से शाया हुई। Dante ने इस किताब में जिन उमूर को अपनी बहस का मौजू बनाया वो ये हैं। नंबर एक, वर्नाक्यूलर यानी मकामी ज़बान की ख़ास अहमियत है। नंबर दो, लातीनी ज़बान एक मुर्दा ज़बान है, लेकिन उसका क्लासिकी सरमाया सरमाया लायक तहसीन और लायक तकलीद है। नंबर तीन, लातीनी ज़बान और उसकी कवायद को सीखना पड़ता है, जबकि मादरी या मकामी ज़बान को सीखना नहीं पड़ता। नंबर चार, मुकामी या तालवी ज़बान भी मुकम्मल ज़बान है। जब हुब्बुल वतनी का तकाज़ा है कि इस ज़बान में अदब तख्लीक किया जाए। शायरी की ज़बान को शाइस्ता और शिकोह होना चाहिए। वो ये भी कहता है कि उसका उसलूब पुरवकार होना चाहिए। नंबर सात, उसलूब के मानी महज़ बेहतरीन लफ्ज़ी इंतखाब और तरतीब के नहीं हैं, बल्कि मौजू को भी आला होना चाहिए। नंबर आठ, अलमिया की सिनफ़ तमाम असनाफ से बरतर और अफजल है। नंबर नौ, अलमिया और रज़मिया के अहम मौजू इश्क, जंग और मज़हब हैं। इन मौज़ूआत की बुनियाद पर बड़ी शायरी की जा सकती है। इस मानी में Dante एक ऐसा क्लासिकी शायर है जो जो क्लासिकी रिवायत के से जो कि यूनान और रोम ने कायम की थी, उसके बहुत बाद में पैदा हुआ, लेकिन बहुत बाद में पैदा होकर उसने ये तसव्वुर कायम किया कि क्लासिकी रिवायत के पा, के पासदार बाद भी पैदा हो सकते हैं और बाद में पैदा होने वाले भी वो शोरा जिनके जिनमें के खुदादाद सलाहियत मौजूद है, जो कि एक हसास जहन रखते हैं, जिन्हें के जिन्हें अपनी ज़बान पर कुदरत हासिल है और जो सिर्फ पैटर्न्स या तकनीकें या या जो पहले पिछली नस्लों ने जो असालीब पैदा किए हैं उन्हीं पर इक्तिफ़ा नहीं करते, वही शोरा एक क्लासिकी शायर बनने के अहल भी होते हैं। Dante ने डिवाइन कॉमेडी के ज़रिए ये साबित किया कि क़ुरून वस्ता जिसे अहद तारीख कहते हैं वो इतना अहद तारीख भी नहीं है, बल्कि उस अहद तारीख को रोशन करने के लिए Dante जैसी मिसाल एक अबदी नौइयत रखती है।